आप सभी को मेरा प्रणाम। आज मैं आप लोगों को गुरु पूनम के निमित्त कुछ ऐसी बातें बताने जा रहा हूँ जो रियल में व्यक्ति को पहचाने बिना उसका कल्याण होना बहुत मुश्किल है। आज अक्सर ऐसा लोग सोचते हैं कि जीवन में गुरु होना ज़रूरी है, लेकिन गुरु कैसा होना चाहिए और गुरु कितने प्रकार के होते हैं और रियल में कौन से गुरु हमारा कल्याण कर सकते हैं और गुरु के नाम पे समाज में चल क्या रहा है, इन चीज़ों के ऊपर मंथन करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आप लोगों को पहले ये बताना चाह रहा हूँ कि शिलाखंड गुरु समाज में अक्सर देखने को मिल जाते हैं। जैसे भागवत की कथा करने वाले या रामायण की कथा करने वाले जो शास्त्रों के आधार पे चलते हैं, लेकिन उनके व्यक्तिगत जीवन में अनुभूति युक्त ज्ञान नहीं हो सकता है, नहीं होता है। अगर रटा हुआ ज्ञान वाले अगर गुरु उनके द्वारा अगर हम मंत्र लेंगे, उनके कहे अनुसार अगर हम चलेंगे, तो ऐसा नहीं है कि जीवन में फ़ायदा नहीं होगा, फ़ायदा तो ज़रूर होगा, लेकिन रियल में जो शिष्य की प्यास होती है कि आधि व्याधि उपाधि कई प्रकार की समस्याओं का शमन करते हुए व्यक्ति जो भवसागर पार होने की बात करते हैं वह संभव नहीं है। क्योंकि अगर गुरु खुद भवसागर से पार नहीं हुए, उनके जीवन में अध्यात्म अनुभव नहीं है, न तो वह समाधि की तरफ जा रहे हैं, न तो उनको सूक्ष्म जगत के बारे में कोई जानकारी है, तो वो कैसे कल्याण करेंगे। यहाँ अक्सर समाज में ऐसा होता है कि भाई अमुक अमुक गुरुजी है, उनके लाखों फॉलोवर है, भयंकर भीड़ होती है, पूरे देश विदेश से लोग आते हैं, तो हमें भी उन्हें गुरु मान लेना चाहिए। भारत में जो अक्सर देखा जाता है, भेड़ चाल पब्लिक ज़्यादा है।
कहीं ऐसा तो नहीं हो कि उन्होंने कुछ तंत्रों के माध्यम से या कुछ छोटी मोटी सिद्धियाँ कर रखी और उन सिद्धियों के बल पे लोगों को प्रभावित करते हैं और गुरु बन के लोगों का उपयोग करते हो, लाखों करोड़ों रुपए का ट्रांजैक्शन करते हो और शिष्य को अंधकार से प्रकाश की ओर यात्रा कराने में समर्थ ना हो, ऐसा भी तो हो सकता है ना। मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है कि प्रसिद्धि को देख के गुरु बनाते हैं, न कि वो ज्ञान की पराकाष्ठा को देखते हुए। न तो वो शिष्य कभी गुरु की शुरुआत में तो परीक्षा लेना चाहिए ना, लेकिन न तो वो कुछ परीक्षा ले पाए और न ही गुरु ने शिष्य को कोई अच्छी आध्यात्मिक अनुभूति करवाई। न तो गुरु ने उसे कुछ दिया, न तो शिष्य ने उसे कुछ समझा और जाने अनजाने में उपदेशों के माध्यम से और मोटिवेट के माध्यम से कुछ अल्प लाभ को देखते हुए अपने जीवन को दे दिया। तो ऐसे न तो शिष्य का कल्याण संभव है, न तो गुरु का कल्याण संभव है। और रियल में अक्सर ऐसा ही आजकल समाज में चल रहा है। लेकिन अगर हम गुरु पूनम के हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो वेद व्यास जी की अगर हम बात करते हैं, भगवान वेद व्यास जी की अगर हम बात करते हैं, तो वो ज्ञान कर लेके गुरु पूर्णिमा मनाई जाती थी कि गुरु शिष्य का जो संबंध है वो साल में एक बार मिला जाए, शिष्यों को शक्तिपात किया जाए, शिष्यों की समस्याओं का कुछ निराकरण किया जाए। लेकिन मैंने जब भी जो बताया है कि शिलाखंड गुरु, शिलाखंड गुरु कई प्रकार के होते हैं। कोई गुरु रटी रटाई विद्या के माध्यम से गुरु बन के लोगों को मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं। और वैसे देखा है तो अच्छी बात है, बहुत सारे गंदी आदतें से व्यक्ति छूट भी जाते हैं और उनके जीवन में लाभ तो होता ही है। और बहुत सारे ऐसे समाज में गुरु होते हैं जो कुछ अमुक अमुक प्रकार के मंत्रों को सिद्ध कर लेते हैं और लोगों को कुछ लाभ दिखाई देता है, कुछ लोगों का स्थूल लाभ होता है, कुछ बीमारियां गायब हुई, कुछ लोगों की मनोकामनाएं पूरी हुई, तो इन चीज़ों को देखते हुए लोग गुरु धारण कर लेते हैं और उन्हें गुरु मानकर अपना जीवन उनको सौंपते हैं कि जो गुरु करे सो ठीक है। इस प्रकार के समाज में बहुत अलग अलग कोई तंत्र वाले गुरु होते हैं, तांत्रिक गुरु होते हैं, लेकिन रियल में ये शिलाखंड जो गुरु है ये आपको भवसागर पार नहीं करवा सकते हैं।
मैंने ऐसे समाज में बहुत से देखे हैं जो अपने शिष्यों को कहते हैं कि तन, मन और धन आप तीनों का हमें अर्पण कर दीजिए, हम आपका कल्याण करेंगे। लेकिन तन मन धन अर्पण करने के बाद भी क्या गारंटी है कि आप हमारा कल्याण करोगे? और अक्सर है तो होता है, बहुत से लोगों के साथ बुरा हो जाता है, क्योंकि गुरु अनुभूति युक्त तो है नहीं, उन्होंने सूक्ष्म जगत की को, की कोई यात्रा नहीं की और समाज में प्रसिद्धि के लिए अपने शिष्यों को बढ़ाने के लिए न जाने क्या क्या नहीं करते हैं। तो ऐसे गुरु अल्प लाभ दे सकते हैं, लेकिन आपको भवसागर से पार नहीं कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं शिलान्यास गुरु। ओ हो हो, शिलान्यास गुरु की तो बात ही अलग है। शिलान्यास गुरु की अगर हम बात करते हैं तो गुरु गोरखनाथ, गुरु मच्छिंद्रनाथ, समर्थ रामदास, ऐसे इस देश में बहुत गजब के गुरु हुए हैं जो शिष्य के भीतर परमानेंट बदलाव करते हैं। देखो, मोटिवेट तो आप किसी भी चीज़ से हो सकते हैं, लेकिन हमारे भीतर का बदलाव दृष्टि मात्र से कई प्रकार के दोषों का शमन हो जाना, स्पर्श मात्रों से कई प्रकार की समस्याएँ का शमन हो जाना, ये बड़ी बात है। जो नाथ संप्रदाय हुए, नवनाथ जो हुए, गुरु परंपरा से अगर हम देखते हैं तो किस लेवल के गुरु हुए, कितनी बड़ी ऊंचाइयाँ थी। तो जो शिलान्यास वाले जो गुरु है वे बहुत उत्तम विद्याओं से युक्त होते हैं। रियल में हमारा कल्याण वही कर सकते हैं, क्योंकि हम, हमारा पूर्व जन्म कैसा था, हमारे किस प्रकार के संक्षिप्त कर्म है और कौन सी साधनाएँ करवाने से कितना बेनिफिट होगा। अगर साधना करते करते अगर कहीं पे अगर रुकावट आई है, विघ्न आ रहा है, तो उसका कैसे निराकरण किया जाए, आदि आदि।
अपने ज्ञान से शिष्य को अपने से भी उत्तम बनाने का प्रयास करते हैं। ऐसा नहीं कि शिलाखंड गुरु की तरह कुछ विद्याएँ हैं, थोड़ा बहुत लोगों को, शिष्यों को बता दिया और पूरा दाव अपने पास रखे हुए हैं और प्रसिद्धि के लिए पूरा की पूरा बाहरी चीज़ों में लेके जा रहे हैं। नहीं, ये शिलान्यास जो गुरु होते हैं वो अपने शिष्य को अपने जैसा ही बनाने का पूरा प्रयास करते हैं और वो पूरी यात्रा करवाते हैं। और शिलान्यास में ऐसे भी गुरु होते हैं जो एक बार दीक्षा देने के बाद शिष्य से शरीर रूप में नहीं मिलते हैं। शिष्यों को बोलते हैं कि भाई आपको ये साधना की विधि बता दी, इस साधना से आपको सूक्ष्म जगत में जाकर या भीतरी ऊर्जा से आपको गुरु से कनेक्ट होके जो भी बातें हैं आपको भीतर से कनेक्ट होके बात करना, उस लेवल के गुरु होते हैं और शिष्य को उस दिशा में लेके जाते हैं। और ऐसे गुरु संकल्प मात्र से, दृष्टि मात्र से, स्पर्श मात्र से या मंत्र दीक्षा के माध्यम से शिष्य का पहली मुलाकात में ही काफी कुछ परिवर्तन कर देते हैं। और ऐसे शिष्यों का पतन होना भी मुश्किल होता है, क्योंकि उस सुख को प्राप्त कर लेते हैं, ऐसी दिव्य अनुभूतियों को प्राप्त कर लेते हैं कि फिर संसार तुच्छ लगता है। तो मेरा कहने का मतलब है कि अगर रियल में आध्यात्मिक उन्नति चाहते हैं, हमारे जीवन में जिसको बोलते हैं आत्म साक्षात्कार करना, आदि व्याधि उपाधियों संसार के भव रोग से पार होना है, तो फिर समर्थ गुरु चाहिए। और समर्थ गुरु इतने इजी मिलते भी नहीं है। जहाँ तक मैंने अपने जीवन में इतने सालों तक जो मैंने देखा, और समर्थ गुरु अगर मिल भी जाए तो उसको पहचानने के भी लक्षण क्या होना चाहिए, कैसे होने चाहिए, वो बहुत सारे हमारे हमारे भीतरी भावना ही हमें पकड़ में लाएगी। किसी के कहने पे अगर हमने गुरु बना लिया तो फिर ये तो देखा देखी वाली बातें हो जाती है। तो शिलान्यास वाले जो गुरु होते हैं, ऐसा कहते हैं कि ऐसे गुरु को समर्पण देने से कल्याण ही कल्याण होता है। अब जैसे मैं उदाहरण के तौर पे मैं बात करता हूँ, उदाहरण नहीं, जो रियल में घटना जो हो रही है वर्तमान में, एक हमारे ही संपर्क में है। हम हम ऐसे कुछ लोगों को तैयार भी कर रहे हैं। तो कुछ साधनाएँ चल रही थी और बहुत उच्च अवस्था में शिष्य पहुँच गया। एक दिन क्या हुआ कि हनुमान जी महाराज ने दर्शन दिए और लगभग लगभग रोज जब मेडिटेशन करते हैं, जो भी हम साधना की पद्धतियाँ बताए हैं गुरुदेव ने, वो पद्धति ईमानदारी से वो करते थे और रोज हनुमान जी के दर्शन होते थे। एक दिन हनुमान जी ने बोला कि तुझे पानी पे चलना हम सिखा देंगे, हवा में उड़ना मैं सिखा देता हूँ, लेकिन तू गुरु का त्याग कर दे। तुझे संसार की जो चीज चाहिए वो देने के लिए तैयार हूँ, सारी सिद्धियाँ देने के लिए तैयार है, लेकिन तू गुरु का त्याग कर दे। ये हनुमान जी ने बोला। तो शिष्य जो है वो हनुमान जी ने जो परीक्षा ली वो परी वो उसके हिसाब से वो फेल हो गए। बोले ठीक है, आज के बाद मैं गुरु का त्याग कर देता हूँ, आप जैसे बोलोगे वैसा मैं करने के लिए तैयार हूँ। तो उसके बाद हनुमान जी अदृश्य हुए और दूसरे दिन से वो कितना ही वो साधना की विधि करे, मेडिटेशन करे, लेकिन हनुमान जी के दर्शन होना ही बंद हो गए। दो दिन देखा, पाँच दिन देखा, सात दिन देखा, आठ नौ दिन हो गए। उसके बाद शिष्य ने संपर्क किया कि मेरे साथ इस इस तरह की घटना हुई है और हनुमान जी ने दर्शन देना बंद कर दिया, मेरे से गलती हो गई है, मैं माफ़ी माँगता हूँ, कैसे भी करके गुरुदेव से बोल के मुझे पुनः साधना स्टार्ट करवाई जाए, मैं अब इस तरह की बातों में नहीं आऊँगा। तब गुरुदेव ने बताया कि ठीक है, लेकिन आगे से इस प्रकार की गलती नहीं करना, एक दो दिन में पुनः हनुमान जी आएँगे, दर्शन देंगे और जैसी साधना चल रही है यथावत चालू हो जाएगी। तो ऐसे गुरु होने चाहिए जो हमारे जीवन में उस लेवल की उन्नति करा सके। इसीलिए बोला जाता है ना कि गुरु गोविंद दोनों खड़े काको लागू पाँव, बलिहारी गुरुदेव की, जिन्हें न गोविंद दियो दिखलाई। कि जो अगर गुरु ने संकल्प कर दिया ना, अगर गुरु ने बोल दिया ना कि तुझे ईश्वर दर्शन देंगे, इस दिन दर्शन देंगे या इस दिन आपके साथ यही अनुभूतियां होने वाली है, तो वो चीजें अटूट होती है। चाहे आकाश पाताल में कोई भी गड़बड़ी आ जाए, लेकिन गुरु का वचन कभी नहीं खाली जाता है। समर्थ अगर गुरु है तो गुरु ने जो बोला वो घटना होके रहेगी। दुनिया में कोई माई का लाल टाल नहीं सकता है। समर्थ गुरु उसे कहते हैं।
अगर रियल में अगर कल्याण चाहते हैं तो भले अगर समर्थ गुरु को प्राप्त करने में, समर्थ गुरु की खोज में सालों साल निकल जाए ना, अगर पूरा जीवन भी निकल जाए, पूरे जीवन में भटकने के बाद भी अगर अगर समर्थ गुरु मिले ना तो भी सौदा सस्ता है। और नहीं तो फिर बताया शिलाखंड गुरु, भाई आपके कान फूक दिए, आपको मंत्र दे दिया, या आप मोटिवेट हो गए उनके शास्त्रों की बातें या अच्छे विचारों के माध्यम से, लेकिन आपने पंद्रह साल की उम्र में दीक्षा ली, लेकिन चालीस साल में भी जीवन में कोई अनुभूतियां नहीं है, न मूलाधार डेवलप हुए, न काम से हम शांति मिली, न तो दुर्गुणों में शांति मिली। जो पंद्रह सोलह साल की उम्र में दीक्षा के समय जो स्थिति थी, वही कल कपट, वही गुस्सा, वही स्थिति, बस इतना मान रहे कि बस हमारा जीवन, गुरुजी हमारे जीवन में कल्याण कभी न कभी करेंगे, ऐसा मान के पूरा जीवन खपा दिया, लेकिन कोई परिवर्तन नहीं। ऐसा नहीं होता है। अगर आपने साधना स्टार्ट की, ईमानदारी से अगर आप जप कर रहे हैं, ईमानदारी से अगर गुरु के बताए हुए मार्ग पर चलते हैं, तो सौ परसेंट आपके जीवन में अनुभूति होगी ही होगी, प्रैक्टिकल अनुभूति होगी, और आप अपने अनुभूतियों के माध्यम से ही आप आगे बढ़ सकते हैं। किसी और का अनुभव आपका अनुभव नहीं हो सकता है। वो आपको जरूर मार्गदर्शन के रूप में, आपको सपोर्ट के रूप में हो सकता है, लेकिन दूसरे का अनुभव आपका अनुभव नहीं हो सकता है। आपको शास्त्र तभी सपोर्ट कर सकते हैं जब आपके जीवन में व्यक्तिगत दिव्य अनुभूतियां होगी, साधना की अनुभूतियां होगी, तभी आपके लिए शास्त्र अनुकूल है। नहीं तो आपके लिए कौन सा, कौन सी साधना अनुकूल है, प्रतिकूल है। कई बार साधनाओं में भी विकृतियां होती है, गड़बड़ियां होती है। इसके लिए समर्थ गुरु का होना जरूरी है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप अमुक व्यक्ति के पास चले जाओ, मेरे पास आ जाओ या उसके पास आ जाओ। हम तो केवल गुरुदेव के आदेश का पालन करते हैं। लेकिन अगर रियल में अगर आपको सत्य को पाने की अगर भूख है, अगर आपको सत्य को प्राप्त करने की प्यास है, आपके अंदर अगर बौखलाहट है, तो आपको समर्थ गुरु जरूर मिलेंगे। और आपके भीतर जो भी आपको अशांति है, भय है, तनाव है, या जिन जिन समस्याओं से आप ग्रसित है, वो सारी समस्याओं का समाधान जरूर मिलेगा। लेकिन ऐसे गुरु से सावधान रहिए जो आपके धन का भी शोषण करे, आपके शरीर का भी शोषण करे, आपके समय का भी शोषण करे, और आपको अनुभूतियां भी नहीं करवा सकते हैं, और केवल गुरु के नाम पे समय पास हो रहा है, तो फिर तो कोई फायदा नहीं है।
मैंने अभी तक जो बोला है, आप मेरी बातों पे गौर कीजिए, एक बार नहीं आप चार बार आप इन बातों का मंथन कीजिए और उसके बाद आप आगे कदम रखिए। कैसे नहीं जीवन में कल्याण हो सकता अगर रियल में अगर आप अध्यात्म के मार्ग में सच्चे जिज्ञासु है तो। और रटन वाले ज्ञान से और नकल वाला ज्ञान आपको कभी वो नहीं हो सकता। अरे जो गुरु खुद बंधन में बंधा हुआ है, परेशानियों में जूझ रहा है, जूझ रहा है, जिसको भीतरी अनुभूतियां नहीं है, ग्रंथों का निचोड़ नहीं है, और ग्रंथों के अंदर जो लिखा है वो अनुभूति अगर आपके भीतर नहीं करवा सकते तो तो मुश्किल है। हाँ, कुछ लाभ मिल सकता है, लेकिन हम जिस परम लाभ की बात कर रहे हैं वो परम लाभ संभव नहीं है। तो बस आज मैं इतना ही आप लोगों को गुरु के विषय में जानकारी दी। आगे और हम इस बारे में और भी कोई चर्चा करेंगे। आप लोगों ने मेरी बात को बहुत अच्छे से सुना, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बस प्रणाम, जय जय।